नमस्कार, स्वागत करते हैं आज की बड़ी और मुख्य समाचार के इस वीडियो में। भारतीय जनता पार्टी ने आज पुनः एक बार फिर से इतिहास रच दिया। यह बता दिया कि गुजरात के बाद में तमाम अनेक राज्यों में हमारा दबदबा कायम रहेगा। इसके साथ आज की बड़ी खबर में बातचीत करेंगे कि कैसे हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस ने रचा इतिहास और कांग्रेस ने पुनः एक बार फिर से जीत हासिल करने के बाद भारतीय जनता पार्टी को दिखाया आंख। साथ ही साथ बिहार में बढ़ती आपराधिक घटनाओं को नियंत्रण में लाने के लिए सरकार की तरफ से की जाने वाली तैयारियों को लेकर के नई और बड़ी अपडेट्स सामने आई है। इसके साथ बात करेंगे दोस्तों कैसे हिंदुस्तान और बांग्लादेश के खिलाफ हो रहे मुका-, मुकाबले में भारतीय गेंदबाजों और भारतीय क्रिकेट को लेकर के बड़ी दुखद खबर सामने आई है। इसके साथ आज की बड़ी खबर बात करेंगे प्रियंका गांधी और राहुल गांधी की लोकप्रियता आखिर मोदी के सामने क्यों गिरती जा रही है और क्यों मोदी आगे बढ़ते जा रहे हैं। चिराग पासवान के कारण आज, जी हां, अब कुढ़नी की जनता ने चिराग पासवान के कारण बीजेपी पर किया भरोसा, इस बात का लेकर के खबरें सामने निकल करके आई। इसके साथ दोस्तों आज की बड़ी खबर बात करेंगे, आम आदमी पार्टी ने एक बड़ा इतिहास रचने का कगार तैयार किया। आम आदमी पार्टी जो है गुजरात के चुनाव में पांच सीटों पर जीत हासिल की, पहली मर्तबा चुनाव लड़ करके। इसके साथ आज की बड़ी खबर में बात करेंगे, मैनपुरी में ही नहीं गुजरात के भी एक विधानसभा सीटों पर जीत हासिल करने में कामयाबी पाती हुई नजर आई समाजवादी पार्टी। इसके साथ आज की बड़ी और मुख्य समाचार के अंदर बात करेंगे कैसे एक बार फिर से पुनः जो है बिहार में 18 और 28 दिसंबर को होने वाले नगर निगम के चुनाव को लेकर के नई और बड़ी खबरें सामने आई है। इसके साथ ठंड को देखते हुए मौसम विभाग ने रेड अलर्ट कई राज्यों में जारी कर दिया है। लोगों को घरों में बने रहने की अपील जो है वो की गई है। छोटी बड़ी सभी खबरों को विस्तार से देखेंगे, उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और नीचे दिए गए लाल कलर के बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से, और बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है राहुल गांधी को लेकर के। राहुल गांधी इस समय काफ़ी तेजी से देश में लोकप्रिय हो रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उनकी लोकप्रियता आखिर किस दिन काम आएगी जब गुजरात की जनता ने उनके चेहरों पर भरोसा ना करते हुए उन्हें अपने एक भी मताधिकारों का प्रयोग करते हुए ज़्यादा सीटों को नहीं दिया। और जिस चीज़ की उम्मीद थी, जो ताकत की उम्मीद थी गुजरात में, जिससे कहा जा रहा था कि अगर कांग्रेस को सत्ता पाना है तो सबसे पहले बीजेपी को गुजरात में हराना होगा। गुजरात में अगर कांग्रेस जो है वो हरा देती है बीजेपी को तो ही कुछ हो पाएगा। आखिर उस गुजरात को जीतने में नाकामयाबियां हासिल जब हुई तो बीजेपी के तमाम लोगों में जश्न की तैयारी थी और इधर कांग्रेस में तमाम लोगों के में मातम की तस्वीरें थी। ऐसे में दोस्तों कांग्रेस के द्वारा किया जाने वाला प्रयास एक बार फिर से असार्थक हुआ है, कोई प्रयास जो है सार्थक नहीं हो पाया।
बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है इस वक्त और बड़ी खबर यह है कि एक बार फिर से जो है वो लगातार तेजस्वी यादव की ताकतें बिहार में बढ़ी, उसके बावजूद भी कुढ़नी में हार का सामना नीतीश कुमार को क्यों करना पड़ा। कुढ़नी जो राजद का सीट था, जहां से राजद के पूर्व पहले विधायक थे, उसके बावजूद भी भारतीय जनता पार्टी ने कुढ़नी में जीत हासिल कैसे कर लिया। ये जनता जो है वो सवाल जवाब तो अब सरकार से भी करेगी, लेकिन आपको सबसे पहले एक रिपोर्ट बताते हैं। दोस्तों बता दें कि कुढ़नी में हुए चुनाव को लेकर के बीजेपी की जीत पर भले ही जश्न मन रही हो, लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि बीजेपी यह जश्न को ज़्यादा वक्त तक नहीं बना पाएगी। इधर तेजस्वी यादव ने भी वादा कर दिया है कि जनता जो है हमारे लिए सब कुछ है और जनता के लिए हम लोग सब कुछ हैं। ऐसे में जनता जो है हम लोगों के लिए जनार्दन है और वो जनादेश जो भी देगी उसका हम पालन करेंगे। यानी साफ हो गया है कि बिहार की जनता बीजेपी की ओर जाने लगी है। बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है। क्या कुढ़नी में चिराग पासवान को सचमुच कामयाबी मिली? क्या कुढ़नी की जनता ने चिराग पासवान के मॉडल पर विश्वास किया? क्या चिराग पासवान के कारण ही कुढ़नी की जनता ने जो कुछ भी विश्वास जताया भारतीय जनता पार्टी के वादों और बातों पर, वो चिराग पासवान के मॉडल पर हुआ? यह तमाम खबरें इसलिए क्योंकि इस समय चिराग पासवान का नाम जो है चर्चे में है। ऐसा माना जा रहा है कुढ़नी में जीत हासिल करने में बीजेपी के लोगों को चिराग का मिला समर्थन ही एक बड़ा फैक्टर है। और ऐसे में चिराग पासवान दलित समुदाय के एक बड़े नेता भी हैं और दलित समुदाय के एक बड़े नेता के साथ साथ वह हमेशा से इस बात का ख्याल रखते हैं कि जो उनके समुदाय के लोग हैं उनकी परेशानियों में वो उतरें, उनकी परेशानियों के समझें, सड़कों पर उतरें, विरोध करें सरकार का, यह तमाम चीज़ें वह करते रहते हैं, जिसके कारण उनकी और शक्तिशाली अंदाज समय समय के साथ सामने आती रहती है। एक और बड़ी खबर आ रही है नीतीश कुमार को लेकर के, आइए इसे भी देख लेते हैं। दोस्तों बता दें कि नीतीश कुमार ने पुनः जिस तरीके से आज कुढ़नी में हार का सामना जिस तरीके से उन्हें करना पड़ा, या फिर दिल्ली के एमसीडी चुनाव के 22 सीटों पर उन्हें हार का सामना करना पड़ा, गुजरात की सीटों पर उन्हें हार का सामना करना पड़ा, ये लगातार लग रहे जेडीयू को बैक टू बैक झटके जो है वो उसके लिए ठीक खबरें नहीं है और जेडीयू के लिए ये ठीक खबरें जो है वो सामने से निकल करके नहीं आ रही है, जिसके कारण जेडीयू जो है अपराश होती हुई दिखाई दे रही है। ऐसी जेडीयू जिन्होंने बिहार को बहुत कुछ दिया, बिहार के लोगों को बहुत कुछ दिया, आज आज आखिरकार कुढ़नी में उस जेडीयू को स्ट्रगल करने के बावजूद भी हार का सामना क्यों करना पड़ा? क्यों जो है आखिर कुढ़नी के अंदर बीजेपी का परचम लहराया, जो हमेशा से आरजेडी और जेडीयू का जो सीट था वो आखिर कुढ़नी कैसे बन गया भाजपा का?
ट्रेनों को रद्द किए जाने के बाद में परेशानियाँ बढ़ी है और ऐसे में ख़ास तौर पर उन लोगों को ज़्यादा परेशानी हुई है जो शादियों में घर आए थे। ऐसे में दोस्तों बिहार समेत तमाम अनेक राज्यों में जाने वाली ट्रेनों को रद्द किया गया है। दर्जनों ट्रेनों को पटना से रद्द किया कर दिया गया तो दर्जनों ट्रेनों को इधर मुजफ्फरपुर, हाजीपुर, छपरा, सिवान को ट्रेनों को रद्द किया गया। दोस्तों बता दें कि ये ट्रेनें लोगों को हरियाणा, पंजाब, गुजरात, मध्य प्रदेश में तमाम अनेक राज्यों में लेकर जाया करती थी, लेकिन इन ट्रेनों को रद्द हो जाने के बाद में जनता को भारी परेशानी हो रही है और भारी परेशानी के कारण जो है अब कुछ भी कहने से वंचित थोड़ा दिखाई दे रही है इंडियन रेलवे, क्योंकि इंडियन रेलवे ठंड में हमेशा जो है वो ट्रेनों को कैंसिल करता आया है। ये पहली मर्तबा नहीं है जो इस तरीके की उन्होंने चीज़ें की हों, इससे पहले भी उन्होंने कुछ इस तरीके से चीज़ों को किया है जो काफ़ी ज़्यादा गलत है और ऐसे में लोगों को परेशान होना पड़ता है। बड़ी खबर बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है अखिलेश यादव को लेकर के। डिम्पल यादव की ऐतिहासिक जीत अखिलेश यादव ने कराई। इसके साथ साथ भले ही उन्होंने रामपुर में उतना बड़ा परफॉर्मेंस ना दिखाया, लेकिन गुजरात में भी समाजवादी पार्टी के एक कैंडिडेट ने बाजी मारी और एक कैंडिडेट के बाजी मारने के जाने के बाद में समाजवादी पार्टी के बड़े नेता अखिलेश यादव ने उन्हें बधाई दी। दोस्तों बता दें कि जहाँ सीटों का आकलन कम हो रहा था, वहीं आज जिस तरीके से समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता और नेता जीत हासिल कर गुजरात में उनकी नामों की अनाउंसमेंट कर दिए हैं, इस बात से साफ है कि कभी भी कुछ भी हो सकता है। ऐसे में दोस्तों बता दें फिर से कि समाजवादी पार्टी के नेता Akhilesh Yadav back to back वो मैनपुरी में चुनावी रैलियां की, जनसभाएं की और उसके बावजूद भी उन्हें जो है रामपुर जो है हारना पड़ा, बल्कि उन्हें मैनपुरी अभी फ़िलहाल मिल चुकी है। बढ़ते हैं बड़ी खबर की ओर। बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है, रूस और यूक्रेन में छिड़े युद्ध के कारण एक बार फिर से बड़ा माहौल डेवलप हो रहा है। ऐसे में दोस्तों बता दें कि रूस और यूक्रेन में छिड़े युद्ध में हिंदुस्तान का भी महत्वपूर्ण योगदान, हिंदुस्तान इस युद्ध में परमाणु हथियारों को रोकने में लगा हुआ है कि किसी भी हालात से परमाणु हथियार जो है वो रिलीज ना हो, क्योंकि अगर परमाणु हथियारों का इसमें इस्तेमाल होता है तो फिर ये युद्ध एक बड़ा युद्ध का रूप ले सकता है। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, शिवसेना में भले ही बंटवारा हो गया हो, लेकिन उद्धव ठाकरे ने एक बड़ा बयान दिया। दोस्तों उद्धव ठाकरे हमेशा यह बताते नजर आ रहे हैं कि इस बार शिवसेना जो है वो बहुत मजबूत हुई है और पहले वाली शिवसेना नहीं है जो आप इसके विधायकों को काट लेंगे, विधायकों को तोड़ लेंगे। हमारी शिवसेना मजबूत है और शिवसेना को दिया जाने वाला जो ताकत है वो जनता का है और जनता हमें जो ताकत दी है उसके बदौलत हम आगे बढ़ेंगे। तो शिवसेना को लेकर बड़ी खबर।
व्हाट्सएप को लेकर के बड़ी खबर है। जीबी व्हाट्सएप अगर आप भी इस्तेमाल करते हैं तो आज की बड़ी खबर से हो जाए सावधान। दोस्तों बता दें कि जीबी व्हाट्सएप को लेकर के बड़ी जानकारी सामने आ रही है। जीबी व्हाट्सएप जो है आपके लिए खतरनाक हो सकता है और ऐसे में इसमें डेटा सिक्योर ना रखने की भी खबर है। दोस्तों जीबी व्हाट्सएप जो है वो एक एपीके है जो आपके डेटा को लीक करता है, चुरा करके एक जगह से दूसरी जगह इसे बेच सकता है। तो कृपा करके ऐसी चीज़ों पर ध्यान ना दें और जीबी व्हाट्सएप को अनइंस्टॉल करें। बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है इस वक्त एआईएम को लेकर के। एआईएम ने अपनी पूरी ताकत के साथ चुनाव तो लड़ा पर कोई बड़ा कमाल नहीं कर पाई। एआईएम को जितना उम्मीद थी उतनी उम्मीदें नहीं हो मिल पाई, जिसके कारण उसे हार का सामना करना पड़ा। तेरह में से तीन सीटें भी एआईएम ने नहीं जीती और एआईएम के तेरह में से तीन सीटें ना आने के कई वजह और कारण भी हैं, जिनमें एआईएम सबसे पहले हिंदू मुस्लिम कर बंटवारे कर वोट बैंक को अपने एकत्रित करना चाहती थी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो पाया और ना हो पाएगा। सोने और चांदी की कीमतों में आई एक बार फिर से बढ़ोतरी के कारण जनता को परेशानियों का सामना करना पड़ा है। ऐसे में दोस्तों इस वक्त आई एक बड़ी रिपोर्ट के अनुसार फिर से जो है वो सोने और चांदी की कीमतों में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। आज सोने और चांदी की नई ताज़ा और बड़ी अपडेट्स ये है कि कीमत कुछ आकलन के साथ बढ़ी है, जिसको देखते हुए लोगों को परेशान होना पड़ रहा है। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त और बड़ी खबर ये है कि धुंध में दिखे कोहरे के रूप में दिखा दिल्ली में पॉल्यूशन, कोहरे के रूप में दिल्ली में पॉल्यूशन दिख रहा है। अब अब इसे सुधारने और दिल्ली को पॉल्यूशन मुक्त बनाने की तैयारी अरविंद केजरीवाल की जारी हो गई है। अरविंद केजरीवाल सबसे पहले पॉल्यूशन पर जी हाँ ग्राफ रेट मांगते हैं, पॉल्यूशन की रिपोर्ट मांगते हैं। जिस तरीके से दिल्ली और समेत तमाम महानगरों में पॉल्यूशन फैला है, यह लोगों के लिए चिंता का घंटी हो सकता है, आपके लिए भी। ललन कुमार सिंह जो है वो जेडीयू के अब नए अध्यक्ष पद की उम्मीदवारी जो है पेश कर सकते हैं और नए अध्यक्ष जो है वो फिर से पुनः एक बार ललन कुमार सिंह ही बन सकते हैं। मिली एक रिपोर्ट के अनुसार ललन कुमार सिंह जो है जेडीयू के पुनः फिर से एक राष्ट्रीय अध्यक्ष हो सकते हैं और उनकी चुनाव के लिए कोशिशें जो है वो जेडीयू की जारी है। जेडीयू के वरिष्ठ नेता मानते हैं कि ललन कुमार सिंह एक बेहतर नेता हैं जो हमेशा सुझाव और राय मसौदे के लिए मशहूर हैं अपनी पार्टी में। इसको लेकर बड़ी खबर सामने आई। बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है अमित शाह को लेकर के। अमित शाह ने एक बार फिर से बड़ा खबर दी है। अमित शाह की गुजरात में जीत के बाद में लोगों में लोकप्रियता बढ़ी और इसके साथ ही उन्होंने ये बता दिया कि ये सेमीफाइनल मुकाबला हम जीत चुके हैं और अगले मुकाबले के लिए भी हम लोग तैयार हैं। अगला मुकाबला यानी सीधे 2024 की लड़ाई। 2024 में इस बार पुनः जीत हासिल अगर भारतीय जनता पार्टी नहीं करती है और कोई पार्टी रिकवर करने की कोशिश करती है तो वो कांग्रेस या आप हो सकता है, लेकिन अमित शाह की मजबूत नीति से और रणनीति से अपने आप को निकाल पाना बड़ा मुश्किल है। ऐसे में ये लोग जो है एक नया प्रयास कर रहे हैं ताकि एक दूसरे को कम्पीट किया जाए और किसी भी हालात में बीजेपी दिल्ली की सत्ता से गायब ना हो, इसका पूरा का पूरा प्रयास जो है वो अमित शाह भी करने लगे हैं। खैर, बने रहिए आप हमारे साथ। इस वीडियो पर पाँच हज़ार लाइक और अपना समर्थन दर्ज जरूर करें। आज के लिए इतना ही। आईटीटी न्यूज़ के लिए दीपक कुमार सिंह रिपोर्ट।